जार्खन मुनसिपल एक्ट 2011 बनाकर राज्य में मुनसिपल के चुनाव कराया जा रहे हैं पिछले दो आर से क्या पांच्वी अनुसुजी इलाके में चुनाव कराने के लिए अलग से कानून बनाने की अनिवारिता है या फिर जो चुनाव हो रहा है इसके लिए क्या कानून बनाया गया है अगर नहीं तो क्या चुनाव संबैधानिक है या असंबैधानिक है ये तो ऐसा मूल प्रशन आप उठा जेलें इस प्रशन का जवाब तो एक वाक्ष में हो सकता है कि ये असंबैधानिक है चुनाव के लिए कोई नियमावली या कानून ऐसा नगर निगम या नगर पंचायत के चुनाव के लिए वह ऐसा कोई नहीं बना होगा है तो बहुत लोग कहते है कि यह तो बना हुा है कानून और ये जो कानून है इस कानून का एक देखिये इसका भी एद netम मोटा साथा कानून है जारखन principles act लोग करते हैं तो कानूं तो बना ही हुआ है फिर यह यहाई इसी बात आप क्यूं करते हैं वो भी 2011 सवी में बना हुआ है फिर यह वकिल लोग कोई जाते हैं हाइकोट में रिट कर देते हैं नासमझी में करते हैं कि क्या ये भी पता नहीं है लोगों को लेकिन मूल बात ये है जिसको लोग सब समझते हैं क्योंकि जारखन पंचायत राज अधिनियम उसी को लेके लोग सोचते हैं कि जारखन पंचायत राज अधिनियम में जो पेसा पेसा क्या है भाई बहुत लोग बोले ले कि पेसा ही कह जब पंचायत चुनाव की बात हुई जब बना 2000 में तो पंचायत चुनाव की बात हुई और हिसाब से तो ज़र्खंड हमारा जो विधान सबा है उसमें एक तरह से बोल सकते कि प्रथम कानून ही बना जब बावलल मरांडी थे मुख मंत्री उसी में बना ये आपको ज़र्ख का है कि देख वर हम दूधा रेक का हैं और दूधार एक मैं ये अध्यक्षय पेसा क्या है पेसा के हिसाब जोड्य के पाँच्वी अनुशूची क्या है व किस सम्विधान में ये मैं उस्ची इन सदू committees i 59 से लिखा हुआ बड़े बड़े अफसर पढ़े लिखे लोग यहाँ पे हैं फिर वे वो पूछ रहें कि पांचवी अनुसूची क्या है तो उसी पांचवी अनुसूची की बात में लोग पंचायत वाली बात को आगे बढ़ाते हुए पंचायत का चुनाव को 14 साल तक देर करा दिये और सु पंचायत चुना हुआ तो लोग सोची पेसा का भूत खतम हो गया अब पांचवी अनुसूची भी उधर ही है गाउं देहात तरफ बाकी जगह तो है नहीं यह भी हमको कभी समझ में नहीं आया कि इतने एडवोकेट जेनरल और जस्टिस लोग यह हमारे इतने मुनसीफ मज मुनिसपल कानून बना कब जब 2010 में सुप्रीम कोट से हम लोग जीत कर आये पेसा का आधार पर तब यह 2011 में मुनिसपल कानून बना और फिर उसी कानून के अंतरगत यह हुआ और इस कानून में तो उन लोग अनुसूचित छेटर को गाईद ही कन दिये अब हमारे कानून बनाने वाले भी जो मेले साहब लोग है पता नहीं उनको कैसे समझ में आया कि अपनी मन से गैप कर देंगे यह समवैधानिक चीज है पांचवी अनुसूची और उसी के आधार पर हम आपको बात करने वाले हैं जैसे यह जो पेशा है हमारे समविधान में भाग नौ और दूसरा है भाग नौ का भाग नौ पन्चायतों के बारे में है अब भाग नौ क ये municipality लोग के बारे में है, कोई सा भी नाम हो, नगर निगम, नगर पंचायत, जो भी नाम आप दो है, छोटा जगा का छोटा नाम, लेकिन राची नगर निगम हो है, तो ये आपको भाग नौ क सम्विधान में है, पेसा वाला जो कानून है भाग नौ में, जो पेसा का कानून है, जो पंचायत वाली बात है, उप पेसा कहां से आया, लोग पुछ रहें, पेसा है क्या चीज़, तो पेसा देखिए, उसमें भाग नौ में, उसमें दिया हुआ है, इसका है, अनुच्छेद 243M, मुंबई से M, याद रखिएगा, 243M, गौर की ज़ तो पांच्वी अनुसूची अरिया है, जारखंड प्रदेश में, ये मौर देन 50% है, अब उसमें पांच्वी अनुसूची अरिया में, जब बोला कि नहीं लागू हो सकता है, तो कैसे लागू होगा? तो उसके लिए फिर उन्होंने उसी 243M में दिया हुआ है, उसका 243M का भाग, अनुच्छेद 243M का धारा 4 का B, A, B, C, D, B, B में दिया हुआ है कि जो हमारा संसद है, वो संसद कानून बनाकर ये भाग 9 को, मैंने पंचायतों के बारे में, मैंने देहात के छेतर वाले में भाग 9 को उसको विस्तार कर सकता है, उसमें लागू कर सकता है, वो एक्स्टेंशन कर सकता है, उसी लिए वो नाम पेशा आपके समझा जाएगा, विस्तार अधिनियम है, पंचायतों के उपबंद का विस्तार किया गया है, वो हमारे संबिधान में भाग 9 में है, उसका वि उसी को पेशा बोलते हैं उसी तरह का चीज मुनिस्पैलिटी वाला जो बात है मुनिस्पैलिटीज वो भाग समविधान का भाग 9 क 9A उसमें उसी तरह का जैसे 243 M है उसी तरह का उसमें है उसका है आपको 243 ZC वो क्या था 247 M और ये है 243 ZC उसका भी वही हाल है देखिए Part not to apply to certain areas उसका भी वही हाल है और उसमें भी वही बात लिखा हुआ है जो पेशा में लिखा हुआ था कि संसद हमारा वह विस्तार अधिनियम मनाएगा किसका विस्तार समविधान का भाग 9 को को विस्तार करेगा अनुसूचित rights दो अधी तक किया ही इस अधर में कोई कानूनमें कोई अधी तक नहीं मैंने जदी बना रहा था तो हम बोलते आपको मेसा लेकिन उससा तो है नहीं हम मेसा बोलके क्या करेंगे लेकिन फिर भी यहां चुना हो रहे हैं कानून नहीं है अब आप समझी नहीं दो हजार एकार में यह जारखंड मुनिस्पल एक्ट दो हजार एकार में बनाए इन लोग तो यह इतना दिन क्या कर रहते या तो मेसा बनाते या उनको विचाही नहीं था उनका कि अच्छा सोज जाते हैं त्वारत ज्यां का जहूद का ज़रखंड का जो जहर खंडी लोग है दमसुपता वस्था में हो जाएंगे तब फिर हम काम करेंगे क्या काम करेंगे जिस तरह से ग्रामीन छेत्रों में इतने सालों से 1947 से दामदर वैली कॉर्पोरेशन का जो इतना बांध है उसका जो जमीन का अधिकरहन और बांध बनाना वो सब बहुत लंबी काहनी है कि जुनाव के साथ सर नगरपालिका बना हुआ है वहाँ पर काम हो रहा है और मतलब कि चुने जा रहे हैं जन्परतंदी और बहुत सारे संसादनों और डवलिप्मेंट का काम कर रहे हैं लोग तो की सदावर पे ये पिछले दो तर्म से कर रहे हैं इसका तो समवैधानिक जदि समविधान का हम जान भूच कर बिरोध करते हैं या जान भूध कर उसके बिरोध में काम करते हैं कानून तोड़ कर तो बैमानी ही तो बोलेंगे चोरी तो नहीं बोल सकते हैं क्योंकि मैं खुद कानून वाला आदमी हूँ बैमानी ही बोल सकते हैं इनको तो करना ही नही जमसेदपूर नहीं परिदार को रहा है। थे जुगसलाय और फो होगा कि अनुसूचित छेत्र नहीं करते हैं. वो सारे के सारे गैर संबैधानिक और उनमें जितना काम हो रहा है वो गैर कानूनी है और जनता की तरफ से ज़दी मैं आवाज दूँ तो ये तो आख पर पट्टी डाला जा रहा है हमारा और क्यों डाला जा रहा है क्योंकि 21 शताब्दी में जो हमारा अर्बनाइजेशन का का विकास होने वाला है 60% of the population population का हमारे जनसंख्या का 60% आदमी शहरों में रहने वाला है 21 शताब्दी में उससे भी हमें दूर किया वन्चित किया जा रहा है यही आख पे पट्टी डालके और मुनिस्पल्टी पचायत वाला में तो विस्थापन और क्या-क्या और बांध और खदान और